B J P के राष्ट्रीय अध्यक्ष jp nadda हमारे साथ हैं। सर, इस बार राज नहीं बदलेगा ये तय है?
राज नहीं बदलेगा, रिवाज बदलेगा, परंपरा बदलेगी।
आपको लगता है कि इस बार के चुनाव में सबसे बड़ा मुद्दा क्या रहा?
विकास और विकास और विकास।
ये बात आपने इससे पहले भी इंटरव्यू में कहा कि विकास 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 तीन बड़े मुद्दे हैं बीजेपी के लिए, लेकिन पाँच साल के शासनकाल में ऐसा कौन सा काम हुआ जो जयराम सरकार नहीं कर पाई?
जो कौन सा काम हुआ जो नहीं कर पाए, मैं ढूंढ रहा हूँ, मिल नहीं रहा है। सारे काम कर दिए, एम्स बना दिया और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट बन करके तैयार हो रहा है, Indian Institute of Information Technology दे दिया, बल्क ड्रग पार्क दे दिया, मेडिकल डिवाइस पार्क दे दिया, अटल टनल का श्री गणेश कर दिया, फोर लेन बन करके जो रुक गया था उसको शुरू कर दिया, वो काम लगभग कंप्लीट होगा। एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस को एक नया स्वरूप दे दिया। तो सारे काम तो किए ही हैं।
आपने अभी पूजा अर्चना की, भगवान से कुछ मांगा भी?
हमेशा ये मांगता हूँ मैं, समाज में आप हम सब लोग मंगलमय रहें, सुखी रहें, खुश रहें और उनके खुश रखने में मैं भी अपना योगदान करूँ।
मतदाताओं से क्या अपील करना चाहेंगे?
मतदाताओं से मैं यही अपील करना चाहूँगा, वो देवतुल्य है और उन्होंने भारतीय जनता पार्टी में ही उनका हित है, ऐसा मैं मानता हूँ, इसलिए भारतीय जनता पार्टी को अपना समर्थन दें।
क्या जो बागी मतदाता हैं बीजेपी में करीब इक्कीस के का आसपास थे, क्या उनमें कोई कमी आई?
जिस दिन भारतीय जनता पार्टी जिसको टिकट दे देती है, सारी जनता उसके साथ चल पड़ती है। ये बागी वगैरह सब रह जाते हैं, वोट उनको ही मिलता है जो भारतीय जनता पार्टी के साथ है।
एक कृपाल परमार जी का वीडियो बहुत वायरल हुआ था जिसमें आपका नाम उन्होंने लिया, उस पर क्या कहना चाहेंगे?
उन्होंने हमारे अच्छे मित्र हैं, उन्होंने कुछ कहा है, अब मैं यहाँ पर पब्लिकली तो नहीं बताऊंगा कि उनका मेरा रिश्ता कैसा है, बहुत अच्छा रिश्ता है। गुस्से में थे, दुख होता है, टिकट नहीं मिलता तो लोगों को लगता ही है, तो उन्होंने कुछ इस तरीके की बातचीत की। हम इन सब चीज़ों से न अडिग रहते हैं, इन सब चीज़ों से कोई बहुत हम दिक्कत में नहीं आती।
सर, कांग्रेस घोषणा पत्र की अगर बात करें तो तीन जो बड़े मुद्दे हैं कि एक लाख सरकारी नौकरी हम देंगे, पंद्रह सौ रुपये महिलाओं को पेंशन देंगे और ओल्ड पेंशन स्कीम को लागू करेंगे पहली कैबिनेट की मीटिंग में। आपको लगता है ये संभव है?
देखिए, Congress party as a whole mentally bankrupt हो चुकी है। इनको कोई जो इनका मैनिफेस्टो लिखता है वो पढ़ता नहीं है, जो पढ़ता है वो लिखता नहीं है। इनको जवानी जमा खर्चे गप मारनी है, जो भी मार लो। ये जवाब देंगे मेरे को कि ओ पी एस बंद किसने किया था, एन पी एस लाया कौन था, जवाब देंगे मेरे को। आज बड़े भारी चैंपियन बने फिर रहे हैं। इनको मालूम है कि ये केंद्र करेगा या राज्य करेगा, कुछ मालूम है? कोई पढ़ा है कुछ? अशोक गहलोत ने ओ पी एस दे दिया क्या? बघेल ने दे दिया क्या? ये they are mentally bankrupt. आप इन, इन लोगों को इन पर विश्वास नहीं है। ये क्या विकास करेंगे? जो खुद समाज का नेतृत्व तब तब करोगे ना जब पता हो कि क्या उचित क्या अनुचित।
जब यही नहीं मालूम, बाएं पाँव को ये नहीं मालूम दायां पाँव कहाँ जा रहा है, दायां पाँव को ये नहीं मालूम बायां पाँव कहाँ जा रहा है, तो क्या कहना है इनका।
सर, आपको लगता है कि जो लगातार फंड की कमी की बात आ रही है, कहा जा रहा है कि जयराम सरकार बहुत सारे कर्ज में डूबी हुई है और इतना फंड कहाँ से आएगा, कांग्रेस पार्टी इतना फंड की कमी में किस तरीके से नेगोशिएट करेगी?
अपने जो पंद्रह सौ देने के लिए तो फंड आ गया और हमारे लिए पूछने लगे कि फंड कहाँ से आएगा। ये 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 उनकी सोच को बहुत क्लियरली और एम्पल बताता है कि ये कितने दोहरे सोच रखने वाले लोग हैं, ये दोहरी सोच, दोहरे दोहरे मापदंड रखने वाले लोग हैं। हमने जब कहा कि हम स्कूटी देंगे, हमने जब कहा कि हम साइकिल देंगे, तो साथ में लिख के दिया कि there are eight lakh beneficiaries who are going to benefit out of it and two hundred fifty crores are going to be spent. तो मैं कैलकुलेशन किया ना, इनसे मैं पूछ लूँगा तुम्हारा पंद्रह सौ का कैलकुलेशन क्या है। इनका ही नेता पूर्व केंद्रीय मंत्री यहीं से जो निकले हैं वो बोलते हैं इनको मालूम ही नहीं कि पंद्रह सौ आएगा कहाँ से। तो इसलिए आप सीरियसली ले रहे हैं, मेरा समय उस पर लगवा रहे हैं, बहुत बहुत धन्यवाद, लेकिन सीरियसली लेने की कोई ज़रूरत नहीं है।
सर, आपकी पार्टी में पहले से तय है कि जयराम ठाकुर फिर से मुख्यमंत्री बनेंगे सरकार आने पे। कांग्रेस पार्टी में कोई तय नहीं कर पाई कि उसका मुख्यमंत्री कौन होगा।
ये उनका इंटरनल मैटर है, वो तय करें, उनको मुबारक, जो कुछ भी तय करें, हमारा तय है।
आपको लगता है सर बेरोजगारी और महंगाई यहाँ पे Himachal प्रदेश में कोई मुद्दा है?
देखिए, ये बेरोज़गारी, महंगाई, इसके बारे में बात करने के पहले कांग्रेस पार्टी जरा पढ़ लिख करके आए। आपने बात की महंगाई की, मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, अमेरिका की अमेरिका की आर्थिक व्यवस्था कैसी है? लड़खड़ाई नहीं है? यूरोप की लड़खड़ाई नहीं है क्या? यूक्रेन के सप्लाई चेन के टूटने के कारण दिक्कत में देश पड़ा है कि नहीं पड़ा है? सारा वेस्टर्न वर्ल्ड मुसीबत में है कि नहीं है? और India in these circumstances is a stable economy, it is developing and we have overtaken, we are now the fifth economic power in the world, Britain को पछाड़ करके। ये दिख नहीं रहा है लोगों को। इसलिए इकोनॉमी की बात कर रहे हैं तो मैंने आपको जवाब दिया। बेरोजगारी, इनको मालूम नहीं है कि जॉब अपॉर्चुनिटी से बेरोजगारी जाती है। जब Himachal का ड्रग ड्रग पार्क लगाएंगे, दो हज़ार करोड़ रुपए खर्च होगा, तो तीस हज़ार करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट आएगी। इन्वेस्टमेंट किसको जाएगी? एम्प्लॉयमेंट एम्प्लॉयमेंट पे जाएगी। तो डेवलपमेंट के ये तरीके होते हैं। फोर लेन बन रहा है, एम्प्लॉयमेंट हो रही है कि नहीं हो रही है? एम्स बन रहा है, एम्प्लॉयमेंट हो रही है कि नहीं हो रही है? इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट बना, एम्प्लॉयमेंट होगी कि नहीं होगी? तो ये आप मुझे प्रातः मैं अच्छे कामों में लगूं, क्यों आप मुझे?
मतलब आपने जो एम्प्लॉयमेंट की बात कही अपनी घोषणा पत्र में, इसी सब को आधार बनाकर किया।
Yes, employment opportunities eight lakh and will do it.
Sir, double engine सरकार की बात प्रधानमंत्री लगातार कहते रहे हैं, आपको लगता है कि Himachal की जनता डबल इंजन सरकार आगे भी बरकरार रहे इसके बारे में फैसला करेगी?
ये Himachal की जनता ने फैसला कर लिया है। आप आठ तारीख का इंतजार कीजिए, आज की खुशी मनाइए, हमें हमें भी वोट देने के लिए इजाज़त दीजिए।
मतलब आप कॉन्फिडेंट हैं?
बिल्कुल।
धन्यवाद। jp nadda साहब काफ़ी कॉन्फिडेंट हैं कि एक बार फिर से Himachal प्रदेश में बीजेपी की सरकार बनेगी। कैमरा पर्सन संजय सिंह के साथ अमन कुमार, शिमला, News twenty four.
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News twenty four.